Hey what is up people, मैं हूँ बिल और आप देख रहे हैं Billu Technical. दोस्तों आज हम बात करेंगे top 10 PC games for android. हाँ तो अभी मुझे पता है कि आप में से काफ़ी लोगों को ये सवाल आ रहा होगा कि यार क्या पागल बना रहा है PC Games Android के लिए, कहाँ से पीसी गेम तो पीसी के लिए रहेंगे या फिर कंसोल या फिर एक्सबॉक्स के लिए रहेंगे यार, तो ये एंड्रॉयड के लिए कैसे बीच में डाल दिया। तो दोस्तों आप ठीक से पढ़िए, मैंने top 10 PC games for android डाला है, ना ही GTA 5 जो कि पीसी के गेम है वो एंड्रॉयड में चली गई ऐसा बोला है। कुछ स्पेसिफिक गेम्स है जो पीसी और कंसोल की वो खासकर एंड्रॉयड के लिए भी बनाई गई है, तो वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप ज़रूर से जितने भी गेम्स है ज़रूर एंड तक वीडियो देखिए, ताकि आपको अगर कोई वीडियो में से गेम पसंद आए तो आप भी उसे डाउनलोड कर सके। तो Max Payne, दोस्तों इस गेम में आपका कैरेक्टर एक मैक्स का है जिसकी फैमिली का मर्डर हो चुका है और वो उस मर्डर की इन्वेस्टिगेशन कर रहा होता है। इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है, पर आपके कैरेक्टर के पास कुछ सुपर पावर्स रहती है जिससे वो स्लो मोशन से गेम प्ले को स्लो कर सकता है या फिर बुलेट टाइम को भी रोक सकता है और अलग अलग स्टंट्स भी आप इसमें कर सकते हैं। ये बहुत ही खतरनाक वाली दोस्तों इंटेंस वाली गेम है ये। दोस्तों आप गेम पैड के साथ भी कंपेटेबल है तो आप गेम पैड के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अलग अलग एम मोड्स मिलते हैं और अगर आप फन के लिए चीट्स डालना चाहते हैं तो चीट्स डाल के भी इसे यूज़ कर सकते हैं और खेल सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाली गेम पसंद आएगी। Tekken, दोस्तों ये फाइटिंग वाली गेम है जिसमें आपको अपने कैरेक्टर्स के पास एक अलग ही सुपर पावर मिल जाती है, जिसमें उनके हाथों में या फिर पैरों में बहुत ही अलग वाली ताकत आ जाती है और वो बहुत ही सुपर किक या फिर सुपर आर्म रेसलिंग करने लग जाते हैं। तो इसमें आपको बैटल करने मिलता है, ऑनलाइन बैटल कर सकते हैं आप अपने प्लेयर्स के साथ। और इसमें दोस्तों हर एक प्लेयर के पास ट्वेंटी मूव्स रहते हैं, अलग अलग मूव्स, तो उनको अनलॉक करना होता है आपको गेम को और फिर आपका जो स्टोरी मोड है उसको कंप्लीट करना होता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये गेम भी पसंद आएगी। Bully एनिवर्सरी एडिशन, दोस्तों ये एक शरारती और बिगड़े हुए बच्चे की कहानी है जो एक स्कूल में बहुत ही अलग अलग तरह की हरकतें करता है और अपने जो टीचर्स या फिर जो स्टूडेंट्स हैं उनको परेशान करता है। ये गेम बहुत ही ज़्यादा फेमस है दोस्तों इसके कॉन्सेप्ट के लिए। दोस्तों ये एक ओपन वर्ल्ड गेम भी आप इसे कह सकते हैं क्योंकि आप इसमें हर एक चीज़ रोम कर सकते हैं, स्कूल रोम कर सकते हैं, अलग अलग बाहर की सिटी जा सकते हैं, अलग अलग क्राइम वॉर्स कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं मिशंस ताकि स्टोरी मोड आगे बढ़ा सके और क्लासरूम के अंदर भी मिनी गेम्स आप खेल सकते हैं। दोस्तों ये गेम पहले इतने अच्छे ग्राफिक्स के साथ नहीं आती थी, फिर बाद में इसको जो है हाई रेजोल्यूशन टेक्सचर्स के साथ एक्सचेंज किया गया और फिर इसके ग्राफिक्स बहुत ही अच्छे हो गए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये गेम भी पसंद आएगी। Mortal Kombat, दोस्तों Mortal Kombat बेस है वॉरियर के ऊपर। इसमें आपके पास और आपके अपोनेंट के पास तीन वॉरियर्स रहते हैं और आपको उनको यूज़ करके फाइट करनी है। अगर आप जीत गए तो आप अगले लेवल पे बढ़ जाते हैं, अगर आप हार गए तो उसी लेवल पे आपको वापस खेलना पड़ेगा। ये सिमिलर है शैडो फाइट से, पर इसमें जो डिसिमिलैरिटी है शैडो फाइट से वो है कि इसमें आपके कैरेक्टर के पास बहुत ही अलग स्पेशल पावर्स रहती है, जैसे गोला बारूद फेंकना या फिर जो रावण वाली पावर है वो आपके कैरेक्टर्स को मिल जाती है। और आप इसमें अपने मल्टीप्लेयर बैटल्स भी कर सकते हैं ताकि आप आपकी स्किल्स को टेस्ट कर सकें।
इसका पहले नाम दोस्तों प्ले स्टोर पे मॉर्टल कॉम्बैट एक्स था, पर बाद में इसको चेंज करके सिर्फ मॉर्टल कॉम्बैट रख दिया है। और ये दोस्तों वार्नर ब्रॉस की गेम है, तो आप समझ ही सकते हैं कि कितना खर्चा किया होगा इस गेम में। GTA San Andreas, दोस्तों इस गेम के बारे में क्या बताऊँ, कार्ल जॉनसन की स्टोरी है इसमें, जो कि बहुत समय बाद अपनी सिटी में सैन एंड्रियास में वापस आता है। दोस्तों ये गेम पीसी वाले से बहुत हद तक बहुत अच्छी है। क्यों? क्योंकि इसमें दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ें जो है वापस रीमास्टर्ड की गई है, जैसे लाइटनिंग इंचेसमेंट और कैरेक्टर डेवलपमेंट, और काफ़ी ज़्यादा ग्राफिक्स बढ़ाए गए हैं पीसी वाले गेम से। और आपको इसमें ओपन वर्ल्ड गेम कैटेगरी है, तो आप समझ ही सकते हैं कि इसमें आपको कितना मज़ा आएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाली गेम भी ज़रूर पसंद आएगी। Injustice 2, दोस्तों वार्नर ब्रॉस इंटरनेशनल की बनाई हुई गेम अपने फ्रेंचाइजी के लिए, डीसी सुपर हीरोज़ के लिए, DC super versus DC villains के बीच में की फाइट। दोस्तों इस फाइट में चांद चांद लगाने वाली चीज़ जो है वो है उसकी एपिक कॉम्बोस और उनके मूव्स। दोस्तों इसमें लात तोड़ू और फोड़ू वाले मूव्स आपको करने मिलते हैं अपने सुपर हीरोज़ या फिर विलन्स की तरफ से। और दोस्तों ये गेम काफ़ी अच्छी है, एज डीसी की गेम है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये गेम भी ज़रूर पसंद आएगी। PUBG Mobile, दोस्तों इस गेम के बारे में कुछ कहने के लिए है ही क्या। दोस्तों ये एक बैटल रॉयल गेम है, टीम अप कर सकते हैं आप अपना बैटल करने के लिए। हाई क्वालिटी ग्राफिक्स है, थ्री डी ऑडियो है ताकि आप थ्री डी साउंड इफेक्ट ले सके, सेवन पॉइंट वन सराउंड साउंड है, रियलिस्टिक वेपन्स यूज़ किए गए हैं, व्हीकल्स है, ओपन वर्ल्ड है और ज़्यादा से ज़्यादा कुछ भी नहीं। तो आप में से ज़्यादा से ज़्यादा लोग तो ये गेम खेलते ही होंगे, उसलिए मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, तो यहीं पर ज़्यादा ख़त्म करते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये गेम भी पसंद आएगी। Call of duty mobile, दोस्तों ये एक ऑफिशियल गेम है कॉल ऑफ ड्यूटी की तरफ से। और दोस्तों इसमें जैसे कि ऑफिशियल कॉल ऑफ ड्यूटी की गेम है, आपको मिशंस कंप्लीट करने हैं। मल्टीप्लेयर मोड आ रहा है या नहीं आ रहा अभी तक कंफर्म नहीं है, क्योंकि as it is not release till now. और इसमें आपको सोल्जर बनने वाली जो फीलिंग है वो मिल जाती है। साइज़ भी अभी तक कंफर्म नहीं है, पर जितना पता है उतना बोला जा रहा है कि ये जो गेम है नवंबर मंथ में रिलीज़ हो जाएगी। कंफर्म पूरी तरीके से नहीं, बीटा नहीं कुछ, पूरी तरीके से ऑफिशियली नवंबर तक रिलीज़ हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये गेम भी पसंद आएगी और आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा इस गेम को खेलने के लिए। Ark Survival Evolved, दोस्तों इस गेम में आपको जो है डायनासोर्स का जो अनुभव है वो मिल जाता है। आपको इस गेम में फाइट करना है, सर्वाइव करना है और टेम करना है 80 प्लस डायनासोर्स को। टेम यानी ही उन्हें पालतू बनाना है। हाँ आपने सही सुना, पालतू बनाना है डायनासोर को, ना ही कुत्ते को या फिर बिल्ली को। आपको डायनासोर को पालतू बनाना है। इसमें आपको क्राफ्ट करना है, बिल्ड करना है हाउसेस और अलग अलग रिसोर्सेज, सर्वाइव करना है। ऑनलाइन फ्रेंड्स के साथ भी आप इसे खेल सकते हैं। और इसे खेलने के लिए दोस्तों मिनिमम आपके मोबाइल में तीन जी बी रैम चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये गेम भी पसंद आएगी।
Fortnite आप में से काफ़ी लोगों की फेवरेट गेम पर खेल नहीं पाते, क्यों? क्योंकि आपका एंड्रॉयड सपोर्ट ही नहीं करता। दोस्तों ये गेम सिमिलर है पबजी से, कार्टून टाइप ग्राफिक्स है और बहुत ही अलग अलग वियर्ड कैरेक्टर्स है इसकी। दोस्तों एंड्रॉयड के लिए रिक्वायरमेंट कुछ ज़्यादा ही हाई है, बहुत ज़्यादा नखरे इसके एंड्रॉयड पर चलने के लिए। काफ़ी मोबाइल इसे सपोर्ट नहीं करते, पर अगर आपका लक रहा तो आप इसके स्पेसिफिकेशंस पे मैंने डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड लिंक दी है, आप देख लीजिए। वहाँ पर आपकी ये ऑफिशियल वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं एंड्रॉयड के लिए। वहाँ पर देखिए कि आपका मोबाइल इसके लिए कंपेटेबल है कि नहीं, अगर होगा तो डाउनलोड कर लीजिए और आप आराम से इस गेम को खेल सकते हैं। पर सॉरी, ये हर एक मोबाइल के लिए कंपेटेबल नहीं है, खासकर मेरे खुद के मोबाइल के लिए भी ये कंपेटेबल नहीं है, तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाली गेम भी पसंद आएगी।
आगे चला जाता हूँ फिर पीछे रह जाता हूँ मैं। डैडी कहते हैं बेटा तू रिक्शा ही चलाएगा, बात करना तो आता नहीं, इंजीनियर क्या बन पाएगा। पर एक दिन ऐसा आएगा जब सब कुछ बदल जाएगा। मैं प्रॉमिस करता हूँ डैडी बेटा कुछ करके दिखाएगा। माँ तेरे लिए तो एक बात ही काफी है, बड़े से बड़ा गलती कर दूँ तू मुझको समझाती है। तेरे मन में ख्याल आता हो।